दोस्तों, railway group d का ऑफिशियल एग्जाम डेट आ गया है, तो चलिए देख लीजिए कब से परीक्षा शुरू है, कब से परीक्षा ली जा रही है, कैसे क्या परीक्षा होगी इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। और पिछले साल का cut off कितना गया था, इस बार आप कितना मार्क्स ला लेते हैं तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो जाएगा, कैसे का exam pattern है इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो यह आरआरबी भोपाल का ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर आप देखिएगा तो आज के डेट में 30 जून 2022 को ग्रुप डी का ऑफिशियल एग्जाम डेट सीबीटी का दे दिया गया है। तो चलिए देख लीजिए कब से परीक्षा शुरू है, कितने चरणों में परीक्षा होगी और cut off को लेकर सबसे बड़ा डाउट है कि इस बार कितना मार्क्स ला लेते हैं, कितना क्वेश्चन सही कर लेते हैं, बिल्कुल मेरिट बन जाएगा। तो इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। पहले आप एग्जाम डेट के बारे में देख लीजिए। तो यहाँ पर आप देखिएगा सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन नंबर जो यहाँ पर है R R C zero one दो हज़ार उन्नीस लेवल वन पोस्ट, यह ग्रुप डी के बारे में है। Notice on exam date for CBT और आधार बेस्ड बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन। तो जब आप सीबीटी एग्जाम देने जाइएगा तब नया नियम ये आ गया है कि आपका बायोमेट्रिक आधार के साथ होगा। आधार कार्ड आपको ले जाना है और उससे मैच किया जाएगा, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा, बस आप अपना आधार कार्ड लेकर जाइए। और अब तो सभी के पास आधार कार्ड है ही, तो कोई तरह का दिक्कत आपको इससे नहीं होगा। अब परीक्षा कब से शुरू है ये देख लीजिए। और उससे भी ज़रूरी है दोस्तों आपको ये जानना कि कितना क्वेश्चन आप सही कर लेते हैं तो बिल्कुल रिजल्ट हो जाएगा। कौन-कौन से सब्जेक्ट में आपको अधिक ध्यान देना है आगे ये भी आप लोगों को बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों तो सिंगल स्टेज, सिंगल स्टेज यानी सीबीटी सिर्फ एक ही एग्जाम लिया जाएगा। पहले ये नियम लाया गया था जनवरी में, आप सभी को पता होगा सीबीटी दो का नियम लाया गया था, फिर प्रोटेस्ट आंदोलन के कारण से इसे रद्द करके जो पहले का पैटर्न है एक ही एग्जाम वही लागू रखा गया। 100 टोटल क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। तो ये जो शुरू है दोस्तों यहाँ पर 17 अगस्त 2022 से, 17 अगस्त 2022 से मल्टीपल फेज में लिया जाएगा। एनटीपीसी का देखिएगा तो टोटल 7 फेज में लिया गया था और ये भी 7 से 8 फेज में टोटल लिया जाएगा। लगभग 3 से 4 महीने ये एग्जाम चलेगा। दिसंबर तक एग्जाम चलेगा, अगस्त से शुरू है दिसंबर तक चलेगा। और 2018 भर्ती में भी ऐसा ही किया गया था, अगस्त से शुरू किया गया था, दिसंबर तक लगभग एग्जाम चला था। तो इस बार भी ऐसा होगा अलग अलग फेज में। तो पहला फेज जो शुरू है 17 अगस्त से, ये लगभग 10 से 15 दिनों का रहेगा, 17 अगस्त से लेकर के लास्ट अगस्त तक। और इसमें लगभग 15 लाख कैंडिडेट का एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और जिस अकॉर्डिंग आपका डेट रहेगा उस अकॉर्डिंग आपको एग्जाम देना है। तो ये हो गया। दूसरा यहाँ पर पॉइंट आधार कार्ड के बारे में है, फेयर एग्जामिनेशन लेना है सही तरीके से, पारदर्शी तरीके से इसके बारे में। तीसरे नंबर पॉइंट में आधार बेस्ड बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के बारे में, तो आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है और जब सीबीटी एग्जाम होगा तो सीबीटी एग्जाम उसमें आपका आधार बायोमेट्रिक लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो जो भी सूचना है आरआरबी का ऑफिशियल वेबसाइट पर दी जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट को आपको देखते रहना रेगुलर रूप से, इसी के बारे में है। और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। रेलवे में किसी भी प्रकार का कोई भी धांधली, चीटिंग ये सब नहीं होता है, कोई भी पैसे के माध्यम से सिलेक्शन नहीं होता है। तो इसी के बारे में कैंडिडेट को अवेयर किया गया है कि सिर्फ आपका एग्जाम के आधार पर, मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन होगा। और यहाँ पर 30 जून 2022 डेट का देख सकते हैं। तो यहाँ से आप ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिस देख लिए, 17 अगस्त से परीक्षा शुरू है। अब बात करते हैं इसमें कौन से विषय पर आपको अधिक ध्यान देना है। तो ये रेलवे एग्जाम का देखिएगा तो यहाँ पर सेक्शन वाइज मार्क्स है और कैसे क्या रहेगा। तो टोटल जो दोस्तों इसमें समय दिया जाएगा आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा, यानी डेढ़ घंटा आपके पास है। तो समय पर्याप्त है। समय पर्याप्त ये नहीं कह सकते कि बहुत अधिक है, क्योंकि मैथ रीजनिंग से बहुत अधिक क्वेश्चन है। मैथ रीजनिंग में समय लगता है, तो ये है कि आपको एग्जाम में जल्दबाजी में भी क्वेश्चन को गलती नहीं करना है और बहुत धीरे धीरे भी नहीं बनाना है। आप प्रैक्टिस सेट पहले से दे करके अच्छे से प्रैक्टिस हो जाइए कि नब्बे मिनट में हमको सभी सौ क्वेश्चन तक पहुंचना है। और इसमें निगेटिव मार्किंग वन बाय थर्ड है, तो इसलिए आपको बहुत ज़्यादा गलत भी नहीं बनाना है। पहला सेक्शन देखिएगा, मैथ है पच्चीस, इसके बाद रीजनिंग है तीस, तो तीस और बीस यहाँ पर पचपन हो गया। तो अगर आपका मैथ रीजनिंग में पचपन में से अगर पैंतालीस से लेकर अड़तालीस क्वेश्चन तक भी बन जाता है, पचास तक आप बना लेते हैं तो बहुत ही अच्छा स्कोर हो गया और आसानी से आपका मेरिट बन जाएगा। तो सबसे अधिक आपको मैथ और रीजनिंग पर ध्यान देना है, जिससे आपका पचपन में से कम से कम पैंतालीस प्लस बन जाए। और रीजनिंग में खास करके आपको जो रेलवे का स्पेशल टॉपिक होता है, जैसे सेलोलिज्म हो गया, कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं, तो इसको आपको अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। साइंस से हो गया पच्चीस क्वेश्चन, जीके से हो गया बीस क्वेश्चन। तो जीके पर आप बहुत अधिक मत ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ पर बीस क्वेश्चन है, इसमें आप करेंट अफेयर्स पढ़ लीजिए और साइंस, मैथ और रीजनिंग पर ध्यान दे दीजिएगा। तो यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चन हो गया दोस्तों, आप देखिएगा इन दोनों को मिलाकर जो टोटल वेटेज है, टोटल यहाँ पर अस्सी का वेटेज, और इस अस्सी में अगर आपका पैंसठ प्लस भी मार्क्स आ जाता है और जीके में करेंट अफेयर्स बन जाएगा, पाँच प्लस क्वेश्चन अगर सही हो जाता है, लगभग आप सत्तर क्वेश्चन सही बना लेते हैं तो आसानी से आपका मेरिट बन जाएगा। पिछले साल का आप लोगों को कटअप भी दिखाने वाले हैं और इसमें निगेटिव मार्किंग ये सब सारा कुछ क्राइटेरिया रखा गया है। अब चलिए पिछले साल का आप cut off देख लीजिए कितना पर मेरिट बनता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो ये दो हज़ार अठारह भर्ती का लेवल वन पोस्ट का ऑफिशियल cut off है और कौन से बोर्ड का है, तो इलाहाबाद बोर्ड का यह ऑफिशियल cut off है। यहाँ पर जनरल कैटेगरी का देखिएगा चौहत्तर पॉइंट फाइव सेवन है, यानी एक सौ में से चौहत्तर मार्क्स लाने पर बना है और ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स है। तो जो कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ होगा, लगभग अगर अड़सठ से सत्तर क्वेश्चन बना लिया होगा, सभी का सिलेक्शन हो गया होगा। नॉर्मलाइजेशन में कुछ मार्क्स बढ़ता भी है। इसके बाद एससी कैटेगरी का देखिएगा तो बासठ पॉइंट नाइन टू है, एसटी का पचास पॉइंट वन टू और ओबीसी एनसीएल का है उनहत्तर पॉइंट सेवन एट। ये इलाहाबाद बोर्ड का देख लिया। अब चलिए पटना बोर्ड का आप देख लीजिए। ये आप देखिएगा तो कोलकाता बोर्ड का है, तो यहाँ पर कोलकाता बोर्ड का भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर यूआर में थोड़ा कट ऑफ अप गया है, अप है थोड़ा सा अस्सी पॉइंट फाइव सेवन है, ओबीसी का इकहत्तर पॉइंट सेवन सेवन, एससी का इकहत्तर पॉइंट सिक्स जीरो, एसटी का पचपन पॉइंट सेवन सिक्स। और यहाँ पर आप पटना बोर्ड का देख लीजिए, पटना बोर्ड का कितना cut off है, तो जनरल कैटेगरी के देखिएगा तो सतहत्तर पॉइंट जीरो जीरो थ्री है। इसके बाद ओबीसी का बहत्तर पॉइंट फाइव वन। तो जनरल और ओबीसी में बहुत खास का अंतर नहीं रहेगा, तीन से चार मार्क्स का अंतर रहेगा। एससी में इकसठ पॉइंट सिक्स फोर, एसटी में अंठावन पॉइंट टू जीरो। तो आप अगर किसी भी बोर्ड में फॉर्म फिलअप किए, लगभग अगर आप सत्तर क्वेश्चन बना लेते हैं, नॉर्मलाइज्ड होकर आपका पचहत्तर के लगभग मार्क्स आ जाएगा और आपका आसानी से मेरिट बन जाएगा। क्वेश्चन भी अच्छे लेवल का ग्रुप डी में पूछा जाता है, मैथ रीजनिंग भी है और साइंस जी के भी है, तो सभी विषय से मिलाकर क्वेश्चन रहेगा। तो इसलिए आपको अच्छे तरीके से अब आपके पास लगभग डेढ़ महीने का समय है, सोलह अगस्त से एग्जाम शुरू है, जुलाई पूरे महीने फिर अगस्त है, तो आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए।
और बेहतर तरीके से तैयारी करके एग्जाम दीजिएगा तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आप टारगेट यही रखिए कि पचहत्तर प्लस क्वेश्चन सही करना है। अगर निगेटिव काट खूट करके सब कुछ अगर आपका सत्तर क्वेश्चन सही हो जाता है तो बिल्कुल आपका आसानी से मेरिट बन जाएगा। और आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप ग्रुप डी से संबंधित वीवीआई क्वेश्चन से संबंधित आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करवाएं। अगर आप वीवीआई क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, आप लोगों का जिस अकॉर्डिंग कमेंट रहेगा ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे। और एग्जाम डेट के बारे में देख ही लिए, लगभग सात से आठ फेज में इसका एग्जाम लिया जाएगा और एडमिट कार्ड एग्जाम से दस दिन पहले जारी किया जाएगा।